इस बार एक बढ़ते हुए पौधे की एनीमेशन बनाते हैं। पहले क्षण, यानी पहले फ्रेम में हमारे पास एक अंकुर है। अगले फ्रेम में हम दर्शाना चाहते हैं कि यह अंकुर एक छोटे पौधे में परिवर्तित हो गया। हम एक नया फ्रेम जोड़ते हैं और इस फ्रेम में हमें एक छोटा पौधा दर्शाना है। मगर उछलती हुई गेंद की एनीमेशन से यह एनीमेशन अलग है क्योंकि उछलती हुई गेंद में जब एक फ्रेम में हम गेंद की नई स्थिति दिखाते हैं तो गेंद केवल उसी जगह होती है और किसी जगह नहीं होती। बढ़ते हुए पौधे में यह बात लागू नहीं है। हर नए फ्रेम में हमें दर्शाना पड़ेगा कि उससे पहले वाले फ्रेम में पौधा कितना बड़ा हो चुका था। पौधे का विकास वृद्धिशील यानी कंटिन्यूअस है। उछलती गेंद असतत यानी डिस्क्रीट थी। बढ़ते पौधे की एनीमेशन में हर नए फ्रेम में हमें दिखाना पड़ेगा कि इससे पहले पौधा कितना बड़ा हो चुका था और फिर उसके ऊपर हम पौधे का और विकास दिखाएँगे। एक फ्रेम में दिखाने के लिए कि इससे पहले क्षण तक पौधे का कितना विकास हो चुका था, हमें पिछले फ्रेम को दोबारा बनाना पड़ेगा। इसके लिए हम अनियन स्किनिंग का प्रयोग कर सकते हैं। अनियन स्किनिंग मान लीजिए ट्रेसिंग पेपर इस्तेमाल करने जैसी है। इसके प्रयोग से हम देख सकते हैं कि पिछले और अगले फ्रेम में कौन सी चीज़ कहाँ है। अनियन स्किनिंग एनीमेशन में ड्रॉ करते हुए एक गाइड का काम करती है। अगले फ्रेम में हम दिखाना चाहते हैं कि पौधा और बड़ा हो गया। दोबारा पहला फ्रेम ड्रॉ करने के बजाय हम इसके पहले फ्रेम को डुप्लीकेट कर सकते हैं और फिर इस डुप्लीकेट फ्रेम में दिखा सकते हैं कि पौधा और बड़ा हो गया है। फिर इस फ्रेम को डुप्लीकेट कर हम एक नए डुप्लीकेट फ्रेम में दिखा सकते हैं कि पौधे में एक पत्ती आ गई और फिर फ्रेम डुप्लीकेट किया और दिखाया कि एक और पत्ती आ गई। फिर फ्रेम डुप्लीकेट किया और अब दिखाया कि पौधे में धीरे-धीरे एक फूल खिल गया। यहाँ समझने वाली बात यह है कि जब हम किसी भी चीज़ की एनीमेशन बनाते हैं तो हमको ध्यान रखना है कि समय के साथ, यानी हर नए फ्रेम में, क्या वह पूरी चीज़ अपनी स्थिति बदल लेगी, जैसे गेंद के साथ था, या उस चीज़ के कुछ भाग अगले क्षण, यानी अगले फ्रेम में अपनी स्थिति बरकरार रखेंगे और कुछ नए भाग या कुछ नई चीज़ें पहली चीज़ में जुड़ जाएँगी, जैसे बढ़ते पौधे के साथ है।